let's do question number 43 of exercise 5a that is the arithmetic progression question number 43 is how many two digit numbers are divisible by 3 3 से कितने numbers divisible है two digit number होने चाहिए तो two digit अगर number देखें तो three fours are 12 आता है 12 से start होता है तो two digit number एक तो 12 हो गया उसके बाद 15 होता है उसके बाद 18 होता है so on और 99 देखें 99 हमारा divisible होता है three से तो 99 तक हमारे numbers आते हैं two digit right उसके बाद 100 हमारा three digit number हो जाएगा तो अब यह हमारी AP बन गई है अब इसके बीच में कितने numbers आते हैं वो बताना है हमें तो हमारा A क्या हुआ first digit that is 12 जो यह हुआ वो हमारा A हुआ D क्या हुआ this minus this मतलब 15 minus 12 तो D आ गया हमारा 15 minus 12 that is 3 अब हमें Nth term निकालने हैं कि कितनी terms हैं इस पूरी AP में two digit number वाली तो A plus N minus 1 into D तो Nth term last number हमारा आ रहा है 99 तो A क्या है हमारा 12 plus N हमें पता नहीं है D हमें पता है 3 है तो यह आ गया 99 equals to 12 plus 3 N minus 3 तो यह आ गया 99 equals to 3 N 12 plus का बड़ा number है तो 3 minus हो गया तो plus का 9 बच गया अब 99 में 9 इधर आके minus का हो गया equals to 3 N तो 3 N कितना आ गया that is 90 तो N कितना आ गया 90 upon 3 that is 30 इसका मतलब 30 ऐसे number है जो की इस AP में है ऐसे two digit number जो की 3 से divide होते है answer let's do question number 44 of exercise 5a that is arithmetic progression question number 44 is how many three digit numbers are divisible by 9 कितने ऐसे numbers हैं जो की divisible है 9 से तो 3 digit number होने चाहिए that means 3 digit कौन सा ऐसा number है जो की 9 से divisible है तो 100 देखें तो 100 divisible नहीं है 101 भी नहीं है और 102 भी नहीं है कैसे पता चलेगा 9 से divisible है की नहीं है उसका 3 numbers का sum हमारा 9 से divide होना चाहिए अगर आप देखें 3 digit number में 108 इन तीनों का sum मिला के 9 है तो हमारी divisibility 9 की क्या कहती है अगर तीनों number का sum 9 से divide होता है तो that means whole number is divisible that means smallest number कितना हो गया 3 digit number एक सबसे smallest 108 हो गया उसके बाद कौन सा आएगा जो की 9 से divisible होगा that is 117 right and after that कौन सा number होगा जो की 9 से divisible होगा that means 126 so on अब कहां तक होंगे ये पता लगाना है 3 digit number अगर 900 वाले में देखें तो 999 भी ऐसा number है जो 9 से divide होता है right क्योंकि 1004 digit हो जाएगा अब हमें एक पता चल गया a है हमारी first value that is 108 और हमारा d कितना है d है 117 में से 108 माइनस किया that is 9 right अब हमें nth term निकालनी है कि ये term निकालनी है कि इस पूरे ap में कितनी values है कितनी terms है जो कि divisible हो सकती है 9 से तो इसका formula है a plus n minus 1 into d तो ये हमें पता है triple 9 है a हमें पता चल गया 108 है n हमें पता नहीं है और d हमें पता है 9 है तो अब brackets open कर लेते हैं तो ये आ गया 108 plus 9n-9 तो triple 9 equals to 108 में से 9 गया इस 99 plus 9n अब 99 दूसरी साइड गया तो minus को जाएगा तो triple 9 में से 99 minus को गया तो 9n कितना आ गया 900 और n कितना आ गया 900 divided by 9 that is 100 इसका मतलब इस AP में 108 से 999 तक 100 ऐसे numbers हैं जो की 9 से divide होते हैं answer जो कितना बाल प्रक्ष्या घड़ाए बाला है एग रातर हैं भीभर